बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम to all of you, welcome to channel physics and math. Channel के अंदर प्लेलिस्ट बनाई गई है, चैनल को ओपन करें, प्लेलिस्ट में जाएं, 10th class math का फोल्डर ओपन करें, वहां से आप अपने लेसन इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं chapter number 2 exercise 2.7 और Question number 1। Question number 1 हमें दिया हुआ है, हमने इन simultaneous equation को सॉल्व करना है और हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है x plus y is equal to 5, इसको हम 1 का नाम दे देते हैं। इसी तरह हमें सेकंड equation जो दी हुई है वो है x square minus two y minus fourteen is equal to zero. ये हमें दो इक्वेशंस दी हुई हैं। हमने क्या करना है, हमारा मेन काम ये होगा, अगर हमें इस तरह की इक्वेशंस मिल जाए तो हम y की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे और equation नंबर 2 में पुट करेंगे, इसको हम equation नंबर 2 का नाम दे देंगे। ये हमारे पास इसका सोल्यूशन होगा। तो उसके बाद जो आंसर आएगा उसको हम in terms of y solve करेंगे और x सॉल्व करेंगे। हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा मेन काम ये होगा कि हम यहाँ से या तो y की वैल्यू निकालें या x की वैल्यू निकालें, दोनों से ही आंसर ठीक हो जाएगा। हम y की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो फ्रॉम equation 1, equation 1 तो x plus y is equal to 5 है, y की वैल्यू निकालनी है तो ये हो जाएगा 5 माइनस एक्स, x को दूसरी तरफ ले जाएंगे, ये हो जाएगा 5 माइनस एक्स। अब हम y की वैल्यू equation नंबर 2 में पुट करेंगे, put y is equal to 5 minus x in equation 2। Equation number 2 में जब पुट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा x square minus two into x square आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, 2 आ जाएगा, y की वैल्यू हमारे पास 5 माइनस एक्स ये आ जाएगा, minus fourteen is equal to zero. अब हम इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये हो जाएगा x square minus ten plus two x minus fourteen is equal to zero, यानी कि 2 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे 10 हो जाएगा, 2 को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। चलें अब हम इसको अरेंज कर लेते हैं। तो x square plus two x, ये माइनस टेन और माइनस फोर्टीन, ये माइनस ट्वेंटी फोर बनेगा इज इक्वल टू ज़ीरो। अब हम यहाँ पर हमारे पास चॉइस है, या तो हम इसको क्वाड्रेटिक फार्मूला के ज़रिए सॉल्व कर लें या फिर हम इसको फैक्टराइज कर लें, ये हमारी अपनी चॉइस है। अगर हम फैक्टराइज करें तो हमें 24 बनाना पड़ेगा और यहाँ पर 2 बनाना पड़ेगा। चलें तो अगर मैं प्लस टू बनाना है और माइनस ट्वेंटी फोर, फर्स्ट टर्म को भी वैसे लिख लेते हैं, लास्ट टर्म को भी वैसे लिख लेंगे और वेरिएबल को विदाउट साइन 2 टाइम लिखेंगे। अगर हम 6 और 4 ले लें, प्लस का 6 और माइनस का 4, तो देखें मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ट्वेंटी फोर भी होगा और प्लस करेंगे तो प्लस टू भी बनेगा। अब यहाँ से हम x कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पर हमारे हमारे पास बनेगा x प्लस सिक्स, और यहाँ से अगर माइनस फोर कॉमन ले लिया जाए तो ये हमारे पास x plus six is equal to zero बन जाएगा। यहाँ से फोर कॉमन लिया माइनस का तो x प्लस सिक्स बन जाएगा। अब हम यहाँ से again x plus six common ले लें तो x minus four is equal to zero. अब यहाँ पर दो केस बना लेंगे, तो केस वन हमारे पास x plus six is equal to zero और x की वैल्यू माइनस सिक्स आ जाएगी। यहाँ से x minus four is equal to zero और x की वैल्यू हमारे पास प्लस फोर आ जाएगी। अब हमारे पास x की दो वैल्यूज़ आ चुकी हैं, अब हमें y की दो वैल्यूज़ चाहिए। तो अब हम ये x की वैल्यू जो है, ये equation नंबर, इसको अगर मैं थ्री का नाम दूं, हम शुरू में इसको equation नंबर थ्री का नाम दे देंगे, तो ये x की वैल्यू जो है equation नंबर थ्री में पुट करते जाएं और y की वैल्यू, फिर x की वैल्यू फोर जो है equation नंबर थ्री में पुट करें, फिर y की वैल्यू, दो वैल्यूज़ आएंगी। तो हम लिखते हैं पुट इन equation थ्री, तो हमारे पास आ जाएगा y is equal to five minus into, क्योंकि ये माइनस हमारे पास ऑलरेडी equation में आ रहा था और x की वैल्यू माइनस सिक्स है, तो y is equal to five plus six, तो y is equal to eleven आ जाएगा। इसी तरह सेकंड केस की वैल्यू भी हम equation नंबर थ्री में पुट करेंगे, तो हमारे पास आ जाएगा y is equal to five, minus लगाएंगे, अब x की वैल्यू फोर है तो यहाँ पर फोर आ जाएगा, तो y is equal to five minus four, तो y is equal to one आ गया। तो हमारे पास y की वैल्यू आई है अलेवन जब हमने x is equal to minus six रखा, y की वैल्यू वन आई है जब हमने x is equal to four रखा। अब हमारे पास जो सोल्यूशन सेट है उसको हम लिखेंगे। चले अब हम पेयर्स की फॉर्म में लिखेंगे, क्योंकि x और y आ जाएं तो हमेशा ऑर्डर पेयर की फॉर्म में लिखना चाहिए। तो हम लिखेंगे माइनस सिक्स कॉमा लगाएंगे और अलेवन, क्योंकि x की वैल्यू हमारे पास माइनस सिक्स है, y की वैल्यू अलेवन है, हमेशा आंसर में ऐसे लिखेंगे। फिर सेकंड वैल्यू हमारे पास है, कॉमा लगाएंगे, हमने x की वैल्यू फोर की, पहले x की वैल्यू लिखी जाती है फिर y की वैल्यू लिखी जाती है। तो ये हमारे पास सोल्यूशन सेट आ गया, क्योंकि हमारे पास ऑर्डर पेयर इस तरह होता है x एंड y। ये हमारे पास आंसर्स आ चुके हैं। तो इसी तरह हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है question number two three four five so one जो भी हैं सारे इसी तरह सॉल्व करेंगे, ये मेथड है। अब हम क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू जो है उसमें भी हम इसी तरह simultaneous equation है, हम y की वैल्यू निकालेंगे और सेकंड equation में पुट कर देंगे। चलें, हमें equation दी है three x minus two y is equal to one. चलें, three x minus two y is equal to one ये हमें equation दी है, इसको हम वन का नाम दे देंगे। अब जो सेकंड equation दी हुई है x square plus x y minus y square is equal to zero, sorry is equal to one है। ये हमें वैल्यू दी हुई है, uh, इसको हम सोल्व करेंगे। Three x minus two y is equal to one, x square plus x y minus y square is equal to one. ये हमें equation दी है, हम इसको सॉल्व करेंगे। अब यहाँ से एक्स वाई की वैल्यू निकाल के equation नंबर टू में पुट कर देंगे। चलें वाई की वैल्यू निकालें तो ये हमारे पास टू वाई को उस तरफ ले जाएं, three x minus one, one को इस तरफ ले आएँ तो टू वाई बनेगा। अब हमें वाई की वैल्यू चाहिए तो टू को डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा three x minus one over two is equal to y. इसको equation नंबर थ्री का नाम दे देंगे। अब हम वाई की वैल्यू जो है equation नंबर टू में पुट कर देंगे, पुट इन equation टू। तो हमारे पास एक्स स्क्वायर है, ये बनेगा three x minus one over two इसका whole square plus x, sorry हम y की वैल्यू पुट करेंगे, मैंने x की वैल्यू पुट कर दी है, ये गलती से हो गया। Y की वैल्यू पुट करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा x square plus x into y की वैल्यू पुट करेंगे, वो है three x minus one over two minus y की वैल्यू हमारे पास है three x minus one divided by two और इसका whole square is equal to one. ये हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका पहले स्क्वायर ओपन करेंगे, उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। ये आ जाएगा हमारे पास x square plus three x square minus x divided by two, मैंने एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया है, माइनस, उसके बाद यहाँ पर फार्मूला ओपन करेंगे, ये हो जाएगा हमारे पास nine x square plus one minus six x. जब हम इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा nine x square plus one minus six x divided by four, two का स्क्वायर फोर हो जाएगा इज इक्वल टू वन। तो अब हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों साइड पे। जब फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से डिनोमिनेटर ख़त्म हो जाएगा, multiply four on both side, दोनों साइड पे फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारे पास हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, मैं डायरेक्ट इसको सॉल्व कर रहा हूँ, प्लस फोर से जब टू कैंसिल होगा, चलें ये हम इसको लिख लेते हैं, three x square minus x divided by two minus four into nine x square plus one और minus six x divided by four is equal to four multiply by one. तो यहाँ पर हमारे पास ये कैंसिल होगा, टू आ जाएगा और ये कैंसिल हो जाएगा, और उसके बाद जो वैल्यू बचेंगे हम उसको लिख लेंगे। फोर एक्स स्क्वायर प्लस टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर टू को माइनस टू एक्स आ जाएगा, टू को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस टू एक्स आ जाएगा, minus nine x square plus one, bracket लगा लेंगे क्योंकि बाहर माइनस हो तो ब्रैकेट लगाएंगे हमेशा, minus six x is equal to four आ जाएगा। अब माइनस को अंदर हम अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, minus six x square, sorry plus six x square minus two x minus nine x square minus one plus six x is equal to four आ जाएगा। अब हम यहाँ से प्लस माइनस कर लेंगे, जो वैल्यू प्लस माइनस होगी, ये हमारे पास आ जाएगा ten x square, six plus four ten x square, और फिर हमारे पास ये माइनस नाइन एक्स स्क्वायर, इसको अरेंज करके लिख लेते हैं, सिक्स एक्स और minus two x plus four x आ जाएगा, minus one is equal to four. अब हम इनमें से माइनस कर लेंगे, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, क्योंकि टेन में से नाइन को माइनस करेंगे, plus four x minus one minus four, ये फोर जो है हम इसको इस तरफ ले आएंगे, x square plus four x minus five is equal to zero. अब हम यहाँ पर फैक्टराइज कर लेंगे। फैक्टराइज इस तरह करेंगे, ये हमारे पास फोर भी बने और माइनस फाइव भी बने, प्लस का फोर बनना चाहिए। तो अगर हम यहाँ पर फर्स्ट एलिमेंट को भी वैसे लिखेंगे, लास्ट को भी वैसे लिखेंगे। अगर मैं प्लस फाइव एक्स रखूँ और माइनस एक्स रखूँ वन एक्स, तो हमारे पास प्लस फोर भी बनेगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव भी बनेगा। अब हम यहाँ से कॉमन ले लेंगे, तो हम यहाँ से जब कॉमन लेंगे तो हमारे पास x कॉमन आ जाएगा, x प्लस फाइव बनेगा, माइनस वन कॉमन लेंगे तो x plus five is equal to zero. यहाँ से फिर x प्लस फाइव जो है अगेन कॉमन आ जाएगा। तो अब यहाँ पर दो केस बनेंगे, केस वन एंड केस टू। केस वन में हमारे पास x plus five is equal to zero और केस टू में x minus one is equal to zero. तो x की वैल्यू माइनस फाइव आ जाएगी और x की वैल्यू प्लस वन आ जाएगी। अब ये दो वैल्यूज़ जो हैं ये हम equation नंबर थ्री में पुट करेंगे, जिसको हमने equation नंबर थ्री का नाम दिया था। तो हम उसको दोबारा बना लेंगे एक बार। चलें, तो पुट इन equation थ्री, ये भी equation नंबर थ्री में पुट करेंगे। Equation नंबर थ्री हमारे पास थी y is equal to three x minus one over two, यानी कि हम टू वाई को इस तरफ ले जाएंगे और वन को इधर ले आएंगे, माइनस वन बनेगा और टू डिवाइड हो जाएगा। तो ये equation नंबर थ्री थी जिसको हम रेज कर चुके हैं, इसमें हम पुट कर देंगे। तो x की वैल्यू इसमें पुट करें तो y is equal to three into minus five minus one over two, तो y is equal to minus fifteen minus one over two, तो y की value minus sixteen over two, cancel out करेंगे माइनस एट बन जाएगा, तो y की वैल्यू आ गई। अब हम equation नंबर थ्री में x is equal to one put करेंगे तो y is equal to three into one minus one divided by two आ जाएगा, तो y is equal to three minus one over two, तो ये हमारे पास two over two cancel out करेंगे वन आ जाएगा, तो y की वैल्यू वन आ गई। अब हम इसको आर्डर पेयर में लिखेंगे, तो सोल्यूशन सेट हमारे पास आ जाएगा। देखें ऑर्डर पेयर में इस तरह लिखेंगे, पहले x की वैल्यू लिखी जाएगी ब्रैकेट में माइनस फाइव और y की वैल्यू हमारे पास माइनस एट आई थी।
फिर हमारे पास x की वैल्यू हमने वन पुट की तो y की वैल्यू हमारे पास वन आ गई, तो ये हमारे पास सोल्यूशन सेट आ चुका है। तो इसी तरह हमने exercise 2.7 के टू क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये simultaneous equation का सोल्यूशन जो है आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट लेसन में हम रिमेनिंग जो क्वेश्चन है question number three four up to one वो हम सॉल्व करेंगे। इसी के साथ ही अल्लाह हाफिज़।